बचपन में मैं छोटा जब था तो मेरा घर में जो लाइट चलता था, पंखा चलता था, तो उसी टाइम मेरे को एक क्वेश्चन हर टाइम मेरे को परेशानी करता था, ये इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से आया है, पंखा का एनर्जी कहाँ से आया है, ये ढूँढने के लिए मैं कोशिश करता रहता है। तो ये ये वाला सवाल और किसी के अंदर है, मैं आज क्लियर कर देता हूँ ये वाला सप्लाई कहाँ से आया है। हमारा जो घर में सप्लाई आया है वो मेनली आया है power generation से। तो पहले हम लोग देख, देख लेते हैं power generation कहाँ कहाँ पर होता है, मतलब कौन सा कौन सा जेनर, power generation होता है, तो उसके बाद हमारा इलेक्ट्रिसिटी बनता है। फर्स्ट है thermal power स्टेशन। यहाँ पर क्या ना, जो जो कोल है उसको जला के पानी को गर्म करते हैं, वो पानी से हम लोग एनर्जी लेते हैं विथ टरबाइन को घुमा। तो दूसरा है solar power plant. पास घर में भी, हमारा घर में भी वो सोलर जो प्लेट रहता है, वो सोलर प्लेट को एक साथ बहुत सारा सोलर प्लेट को लगा के वहाँ पर सोलर सूर्य लाइट को एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं और हमारा भी लाइट पंखा चल चालू रहता है। उसके बाद हम लोग जो देखेंगे है विंड पावर स्टेशन, मतलब जो हवा में जो फैन लगाया जाता है, जो हवा में घूमता है, वहाँ से भी power generation होता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं हाइड्रल पावर स्टेशन, मतलब जहाँ पर जहाँ पर वाटरफॉल्स है, बहुत बड़े बड़ा वाटरफॉल्स है, वहाँ पर भी वो टरबाइन लगा के पावर जनरेट किया जाता है। और लास्ट है nuclear power plant. न्यूक्लियर छोटा एक एटम को उस तोड़ उसको ब्रेक करते करते हम लोग भी power generation करते हैं। तो उसके बाद power generation तो हो गया हमारे पास इतना सारा power generation स्टेशन, मतलब power generation का टाइप से वहाँ से पावर को स्टेप अप कर देते हैं, वोल्टेज को बढ़ा देते हैं। हम लोग सुनते हैं हर जगह में जो 132 के वी का लाइन, 220 के वी का लाइन, 400 के वी का लाइन, के वी मतलब किलो वोल्ट है। ये पावर को ट्रांसमिट किया जाता है, ट्रांसमिट होता है transmission line के थ्रू। आपका घर के आसपास व गांव के आसपास भी बहुत मोटा मोटा के बहुत लंबा लंबा टावर के थ्रू एक जगह से दूसरे जगह तक जा रहा है। तो मतलब ये transmission line है, ये transmission line की एक जगह में एक सब स्टेशन बनाया जाता है, वहाँ पर उसको बोलते हैं ट्रांसमिशन सब। उसके बाद दोबारा वोल्टेज को कम करके हमारा गांव के आसपास एक बहुत बड़ा सब स्टेशन रहता है, उसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन। वहाँ पर भी वोल्टेज को कम करके हमारा लिए 220 440 वोल्ट हमारा घर के आसपास देते हैं। उसके बाद हमारा घर के आसपास जो पोल रहता है, इलेक्ट्रिक पोल, वो वहाँ से हमारा घर में सप्लाई आते हैं। ये था मेरा फुल प्रोसेस, मतलब power generation कहाँ से और हमारा घर के घर तक जो पावर लाइन रहता है वो कहाँ से कहाँ से घूम के आता है। शायद आपका जो क्वेश्चन था बचपन में वो शायद क्लियर हो गया है। क्लियर हो गया तो एक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों लोगों के साथ, कमेंट कीजिए जरूर कैसा लगा वीडियो। और एक बात, आप AtoZ knowledge YouTube channel में पहली बार आए तो AtoZ knowledge YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये बिल्कुल फ्री है। Thanks for watching.